होटों पर हलकी सी मुस्कान आखों पर काला चश्मा लाल टीके में क्या खूब लगते थे इनके सियासी गड़ित के लोग कायल हुआ करते थे उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री से राजस्थान के राज़िपाल तक सियासत भी की लेकिन सियासी सुख नहीं मिला इतिहास को कुरेटते हुए आपको 68 साल पीछे ले चलते हैं और बताते हैं यूपी के एक ऐसे सीम के बारे में जो गरीबी में मरा और यूपी में कॉंग्रेस बिखेर गया नमस्कार आप देख रहे हैं हमारी खास सिरीज किस्सा उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्रियों का आज दूसरे एपिसोड में हम आपको यूपी के एक ऐसे सीम के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका जन एक जन्वरी 1890 को हुआ इस बनारस ने यूपी के एक ऐसे सीम को जन्दिया जो यूपी को एक नया नजरिया देने वाला था नाम था डॉक्टर संपूर्णा नन डॉक्टर संपूर्णा नन मूल रूप से पढ़ाई लिखाई वाले व्यक्ती थे एक शिक्षक थे और करीब 45 किताबे उन्होंने लिखी फिर दोर आया नौकरी करने का जो थोड़े दिन ही चली क्योंकि दिमाग में नौकरी पर दिल में सियासी संग्राम दोड रहा था हिंदी और अंग्रेजी में मैगजीन भी निकाली काशी विद्यापीट में पढ़ाया पर वो दोर नौकरी करने का नहीं था स्वतंतृता संग्राम चल रहा था और वो आंदोलन में हिस्सा भी लेते रहे इसके बाद बड़े ही नेरसर्गिक तरीके से वो राजडीती में सक्रिय हुए फिर 1926 में वो कॉंग्रिस की तरफ से विधान सभा में चुने गए इसके बाद 1937 में Government of India Act 1935 के तहट चुनाव हुआ भारी अरसमंजुस के बाद कॉंग्रिस ने चुनाव लड़ा और इसमें डॉक्टर संपूर नानन विधान सभा में चुने गए फिर यूपी सरकार के शिक्षा मंत्री प्यारे लाल शर्मा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया तो इनको ये पद मिला बाद में ग्रह मंत्राले और कर्विभाग को भी संभाला वो दोर भावनाव का था उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री रहे डॉक्टर संपूर नानन कभी अपने चुनाव शेत्र में अपने लिए वोट मांगने नहीं जाते थे अगर उन दिनों आज की थरा मीडिया का विस्तार हो गया होता तो वे जाहिर आम चुनाव सभाओं की संख्या भी कम कर देते दूसरी ओर आज कोविट के खत्रे के बावजूत विभिन राजनी तिकदल बड़ी बड़ी चुनावी सभाएं कर रहे हैं सब जानते हैं कि उन सभाओं में कोविड नियमों का पालन होना लगभग और संभव है दरसल डॉक्टर संपूर्णानन जैसे नेताओं को अपने काम, चाल, चरित्र और चिंतन पर पूरा भरोसा था डॉक्टर संपूर्णानन दिसंबर 1954 में पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, अप्रेल 1957 में वा दोबारा सीम की कुर्सी पर बैठे संपूर्णानन जब मुख्यमंत्री बने, तो उन्होंने बनारस के गवर्मेंट संस्क्रित कॉलिज को युनुवर्सिटी का दर्जा दे दिया और नाम बदल कर वारण से संस्क्रित युनुवर्सिटी कर दिया उन्ही की सरकार ने 24 मई 1906 को एतिहासिक बनारस शहर का नाम बदल कर वारण सी किया संपूर्णानन सरकार ने सामाजिक और धार्मिक संस्थाओं में रिफॉर्म की कोशिश की उनकी सरकार राज्य में गौहत्या पर प्रतिबन के लिए नियम बनाना चाहती थी उस वक्त आरेसिस और जनसंग इस मुद्दे को खोब उचाल रहे थे हलकि ये मामला सुप्रीम कोट में गया और बात आगे नहीं बढ़ पाई संपूर्णानन के पहले कारेकाल में तो सब कुछ ठीक ठाक चलता रहा लेकिन जैसे ही दूसरी बार कुर्सी संभाली समस्याएं खड़ी होने लगी एक तरफ राज नारायन और तुरिलो की सिंग जैसे विपक्षी उन पर हमलावर थे तो दूसरी तरफ कॉंग्रिस के अंदर ही एक धड़ा उनके खिलाप हो गया कॉंग्रिस के अंदर खेमे बाजी चल ही रही थी कि साल 1958 में संपूर्णा नंद सरकार ने सरकारी करमचारियों की रिटाइमेंट उम्र 55 साल से बढ़ा कर 58 साल करने का एलान कर दिया विरोधी खेमा और हमलावर हो गया संपूर्णा नंद के खिलाप गोलबंदी चल ही रही थी कि एक ऐसा मौका आया जब उन्होंने खुद कुलहाडी पर पैर रख दिया ये उनके जीवन का सबसे बड़ा बलंडर था संपूर्णा नंद मानते थे कि कॉंग्रेस का जो धड़ा उनका विरोध कर रहा है उसे चंद्रभानु गुपता ही उकसा रहे है 4 अक्टूबर 1960 को यूपी कॉंग्रेस अध्यक्ष का चुनाव हुआ संपूर्णा नंद ने खुद मुनीश्वर दत उपाध्याई को मैदान नोतार दिया परचंद्रभानु गुपता 630 वोट के बहुमत के साथ आसानी से अध्यक्षी का चुनाव जीद गए इसके बाद संपूर्णा नंद के खिलाब बगावत धरातल पर आ गई जवाहर लाल नहरू को हस्तक शेप करना पड़ा आखिरकार अपनी गलती के चलते डॉक्टर संपूर्णा नंद को सीम की कुरसी छोड़नी पड़ी उनकी जगा चंद्रभानु गुपता को 7 दिसंबर 1960 को सीम बना दिया गया इस घटना के बाद डॉक्टर संपूर्णा नंद ने राजनीती से सन्यास ले लिया संपूर्णा नंजी ने 10 जनवरी 1979 को दुनिया को अलविदा कह दिया वारणसी में उनकी शव्यात्रा में इतने अधिक लोकुम्रे कि सडकों पर तिल रखने की जगा नहीं थी उनकी अर्थी को जन समुद्र के उपर उपर से किसी तरह खिसकाते हुए घाट तक पहुँचाय जा सका उनकी अर्थी लोगों के सिरु की उपर से ऐसे गुजारी जा रही थी मानो नदी में नाव चल रही हो ये उनकी भारी लोक प्रियता का प्रमाण था जिनने लोग आज भी याद करते हैं खेर आपको हमारे इस खास शो किस्सा उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्रियों का दूसरा एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा कल हम फिर हाजर होंगे यूपी के एक और नए मुख्य मंत्री की कहानी के साथ तब तक मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार